नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का फार्मासिस्ट राघव और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आपको अगर सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम रहती है तो आज हम एक नेचुरल कंपोजिशन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देता है। तो आज हम बात करने वाले हैं हिमालय के tentex royal capsules के बारे में, जिसका बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट है। तो इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे लाइक इसके फंक्शंस क्या-क्या होते हैं, किस-किस चीज़ के लिए इसको यूज़ किया जाता है और जो इसकी कंपोजिशन है वो किस तरह से काम करती है और किस तरह से आपको हेल्पफुल हो सकती है। और इसके प्राइजेस के बारे में भी बात करेंगे, लाइक इसकी डोज क्या होनी चाहिए आपको बेस्ट रिजल्ट पाने के लिए, और भी हम इसकी डिटेल्स के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो के एंड तक पूरा ज़रूर देखें। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि tentex royal है, ये हिमालय कंपनी का प्रोडक्ट है। जैसे कि आप सभी अवेयर होंगे, हिमालय आयुर्वेदिक में बहुत ही अच्छा नाम कैरी करता है और एक बहुत अमेजिंग कंपनी है आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स के लिए। और अगर हम इसकी कॉस्टिंग की बात करें तो दो सौ पच्चीस रुपये का इसका पत्ता आता है, जिसके अंदर आपको दस कैप्सूल्स मिलते हैं। और अवेलेबिलिटी की बात करें तो दोस्तों ये इजीली हर जगह आपको मिल जाएगा, क्योंकि इसकी अवेलेबिलिटी भी ऑल ओवर इंडिया बहुत ही अच्छी है। तो इसकी आपको टेंशन नहीं लेनी है कि आपको ये मिलेगा कहाँ पर। अदरवाइज़ आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जाके ऑनलाइन भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं, वहाँ भी ये हर जगह अवेलेबल मिलेगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों इसके अंदर जो मेन इंग्रेडिएंट है वो बेसिकली दो इंग्रेडिएंट है। जैसे कि पहले नंबर पे आता है कोकी लक्षा, जिसको इंग्लिश में या फिर उसका बायोलॉजिकल नेम आप कहेंगे तो हाइग्रोफीलिया होता है। तो दोस्तों बेसिकली इसका काम क्या होता है, ये नाइट्रिक ऑक्साइड को रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से आपके पेनाइल ब्लड फ्लो में इंक्रीज़ होता है और आपको एक अच्छा इरेक्शन मिलता है। अगर आपको इरेक्शन की दिक्कत है तो ये उसको सॉर्ट आउट करने में बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। जैसे समटाइम लोगों को इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग की दिक्कत होती है तो इसमें इसका बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। और जो इसका दूसरा कंपोनेंट है वो है स्मॉल कैल्ट्रॉप्स, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं और हिंदी में इसको गोक्षुरा बोला जाता है, जो कि आप सभी जानते होंगे, जो जिम वाले बंदे हैं उनको भी पता होगा। ये एज अ टेस्टोस्टेरोन बूस्टर भी लोग इसको नेचुरल टेस्टोस्टेरोन बूस्टर भी बोलते हैं और इसको इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग के लिए भी यूज़ किया जाता है, because ये भी ब्लड फ्लो को इंक्रीज़ करने में बहुत ही हेल्पफुल होता है और एक इंक्रीज़ देता है ये परफॉर्मेंस के अंदर भी। तो दोस्तों ये थी इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब बात कर लेते हैं डिटेल्स में इसके क्या क्या यूजेस होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर पे आता है ये आपके स्ट्रेस को रिलीव कराने में हेल्पफुल होता है, because stress एक बहुत ही मेजर कारण होता है इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग के लिए। फिर जो अगर हम कहें तो सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग के लिए स्ट्रेस एक बहुत बड़ा मेजर कारण होता है, तो ये उसको भी सॉर्ट आउट करने में हेल्प करता है।
और अगर दूसरे पॉइंट की अगर हम बात करें तो ये आपकी परफॉर्मेंस को भी इम्प्रूव करने में बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो यहाँ पर अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो ये डेली लाइफ जो रूटीन होता है उस परफॉर्मेंस की भी बात कर रहे हैं, प्लस में सेक्सुअल परफॉर्मेंस की भी इसमें बात की जा रही है, दोनों में बहुत ही हेल्पफुल होता है। तीसरे पॉइंट की अगर हम बात करें तो दोस्तों ये मूड अपलिफ्ट्स करने में भी बहुत ही हेल्पफुल होता है। और चौथे नंबर पे अगर हम बात करते हैं, जैसे कि अभी हमने बात किया था ये सेक्सुअल डिसफंक्शनिंग के लिए यूज़ किया जाता है मेंस के अंदर, तो अगर किसी भी तरह की आपको डिसफंक्शन है तो ये उसमें बहुत ही हेल्पफुल होता है। और पांचवें नंबर पे आता है दोस्तों ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन में बहुत ही अच्छा काम करता है और इसका बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट है, तो ये उसके लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सिक्स्थ पॉइंट की अगर हम बात करें तो दोस्तों बेसिकली ये ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, जिससे कि आपकी ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये सॉर्ट आउट होती हैं। तो बेसिकली आप कह सकते हैं आपके ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है टू द पिनाइल एरिया, जिसकी वजह से आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। सातवें नंबर पे आता है दोस्तों ये आपकी सेक्सुअल ड्राइव को इम्प्रूव करता है और सेक्सुअल फंक्शंस को भी इम्प्रूव करने में बहुत ही लाभकारी साबित होता है। और आठवें पॉइंट पे आता है जो ज़्यादातर मेंस की प्रॉब्लम होती है, जिसके लिए वो बहुत परेशान रहते हैं, जो कि होता है it ensures better control over ejaculation. ये आपके इजैकुलेशंस पे भी आपको बहुत ही अच्छा कंट्रोल प्रोवाइड कराता है। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ मेजर यूजेस। अब बात कर लेते हैं क्या इसके कोई side effects हैं। दोस्तों हर चीज़ का साइड इफ़ेक्ट होता है, बट आयुर्वेदिक मेडिसिन है तो एज सच इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आप इसका ओवरडोज करेंगे या फिर इसको गलत तरीके से लेंगे तो हर चीज़ का ओवरडोज होता है, तो उस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखें। अगर आप इसको रिकमेंडेड डोज में लेते हैं तो इसका कोई side effect नहीं है, इवन आपको ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड कराएगा। और अब बात कर लेते हैं इसका डोज क्या होना चाहिए, जो सबसे मेन पॉइंट है। तो दोस्तों जो इसको रिकमेंड किया जाता है या फिर जो इसका डोज होता है वो होता है टू कैप्सूल्स डेली। आपको दो कैप्सूल डेली लेने हैं, बट लेने किस टाइम पर हैं? One hour before bed time. जब आप सोने जा रहे हैं उससे एक घंटे पहले आपको दो कैप्सूल्स लेने हैं। आप दूध से भी ले सकते हैं या फिर नॉर्मल वाटर से भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी इसकी बेसिक एंड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। आशा करते हैं आपके लिए ये हेल्पफुल रही हो वीडियो और मैंने हर एक डाउट आपका इस वीडियो में क्लियर कर दिया हो। ऐसी ही और इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और Instagram पर जाकर हमसे अपनी क्वेरी भी पूछ सकते हैं। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ में।